हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Dr.Vaibhav Tiwari और आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके बिल्कुल दांत नहीं है। तो मैंने ऐसी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं जिसमें कुछ दांत मिसिंग है और दांत लगाना है तो किस तरह से लगाएंगे, Caping कर सकते हैं, ब्रिज कर सकते हैं, इम्प्लांट कर सकते हैं। इस तरह की मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं जो ऑलरेडी वीडियो लिस्ट में आपको मिल जाएगी। लेकिन ये वीडियो मैं पहली बार बना रहा हूँ और ये स्पेशली उन लोग के लिए है जिनके बिल्कुल दांत नहीं है। तो जिनके बिल्कुल दांत नहीं है उनके पास क्या ऑप्शंस हैं अपने दांत लगाने के, वो आज की वीडियो में आप जानने वाले हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको चार ऑप्शंस बताने वाला हूं, जिन ऑप्शंस का आप चयन करके आप अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं, जो भी आपको पसंद आता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पर स्टार्ट करने के पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे, उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है, साथ ही साथ में अगर आपको मुझसे डायरेक्ट कंसल्ट करना है, किसी Dental एडवाइस पाना है, कुछ आपको गाइडेंस पाना है, तो उसके लिए आप मुझसे डायरेक्ट कंसल्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप जाइए, वो रूल को फॉलो करिए और उस हिसाब से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज, यहाँ पे मैं आपको बेसिक ट्रीटमेंट ऑप्शन से लेकर एडवांस ट्रीटमेंट ऑप्शन बताने वाला हूँ, जिससे आपके लिए आसान हो सके कि आपको कौन सा ट्रीटमेंट चूज करना है। तो सबसे पहला नंबर वन में आता है नॉर्मल डेंचर, स्टैंडर्ड डेंचर, जो इस तरह का दिखता है। ये ऑलरेडी बहुत लोग इस तरह का ट्रीटमेंट करा चुके हैं और बहुत लोग चाहते होंगे इस तरह का डेंचर बनवाना। तो उनको मैं यहाँ पे ये बता देता हूँ कि क्या इसके एडवांटेजेस हैं और क्या है इसके डिसएडवांटेजेस। तो सबसे पहले हम एडवांटेजेस जान लेते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेज ये है कि ये सबसे सस्ता ट्रीटमेंट ऑप्शन है। जितने भी ऑप्शंस मैं आगे आपको बताने वाला हूं उनमें सबसे ये सस्ता ट्रीटमेंट ऑप्शन है। दूसरा एडवांटेज ये है कि ये आपके लुक को एनहेंस कर देता है, बढ़ा देता है, आपकी सुंदरता को बढ़ा देता है। तीसरा एडवांटेज ये है कि ये क्विक फिक्स हो जाता है, मतलब जल्दी से इसको लगा सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं। चौथा एडवांटेज ये है कि अगर आप हैबिट डाल लेते हैं, अच्छी खासी इससे दोस्ती कर लेते हैं, तो आप खा you are able to eat, आप हर चीज़ खा सकते हैं। मतलब हर चीज़ में बहुत कड़क चीज़ नहीं, नॉर्मल आप खाना अच्छे से खा सकते हैं। ठीक है, तो ये है इसके एडवांटेजेस। अब हम इसके डिसएडवांटेजेस में आ जाते हैं। तो सबसे पहला डिसएडवांटेज ये है कि जो व्यक्ति इसको लगाता है तो इसको स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल और अननेचुरल फीलिंग आती है। शुरुआत में ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसको धीरे धीरे आपको दोस्ती करना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा, तभी आप इससे अच्छे से दोस्ती कर पाएंगे और आगे इसको ले जा पाएंगे। बहुत लोग के साथ ऐसा देखा गया है कि जिन लोग इससे अच्छे से इसको अडाप्ट नहीं कर पाते वो इसको बाद में यूज़ करना बंद कर देते हैं। तो ये एक तरह की आपके साथ खुद की जंग रहेगी जिससे जिसको आपको खुद पार करना है, क्योंकि डॉक्टर का काम होता है कि अच्छे से फिटिंग करके दे देना, प्रॉपर अलाइनमेंट में दे देना, बाकी आपकी बॉडी इसके साथ रिलेशन बनाना वो आपका काम होता है। ठीक है, तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। गाइस, दूसरा इसका डिसएडवांटेज ये है कि ऊपर का जो डेंचर होता है वो पूरे तालू को कवर करता है। तो पूरे तालू को कवर करने की वजह से इसमें गैगिंग का प्रॉब्लम आता है, स्पीच में प्रॉब्लम आता है और ये आपके टेस्ट को भी अफेक्ट करता है।
इसमें तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि धीरे धीरे स्लोली स्लोली ये आपकी जो जबड़े की हड्डी है उनको कम करते जाता है, मतलब आपकी बोन लॉस होते जाती है। और चौथा डिसएडवांटेज ये है कि इसका मेंटेनेंस टाइम कंज्यूमिंग है। Time consuming in the sense आपको प्रॉपर इसको निकाल के अच्छे से सफाई वफाई करके वापस पहनना रहता है, तो इसमें साफ़ सफाई में मेंटेनेंस में आपको टाइम देना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा और कई बार ये मूवमेंट एम्बेरेसिंग होती है। सो गाइज यहाँ पे हम फिफ्थ डिसएडवांटेज जान लेते हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए ये टोटल डिपेंड आपकी हड्डी के ऊपर करता है। अगर जिसकी हड्डी अच्छी मोटी है तो उसको ये अच्छा सपोर्ट देगा, अच्छा रिटेन करके बैठेगा। लेकिन अगर किसी की हड्डी दुबली पतली है तो उसके में ये डेंचर बहुत मूवमेंट देगा, हिलेगा। आप बातचीत करते वक्त ही हो सकता है ऐसा कि वो डेंचर निकल के बाहर भी आ जाए, तो ऐसा एम्बेरेसिंग मूवमेंट भी हो सकता है, ठीक है। अब हम इससे अच्छा ऑप्शन जानते हैं जो इससे अपग्रेडेड ऑप्शन है, जो है over denture. तो हमारा सेकंड ऑप्शन over denture है। over denture क्या होता है, ये डेंचर नॉर्मल पहले जैसे डेंचर की तरह रहता है, लेकिन इसमें हम इम्प्लांट के सपोर्ट में डेंचर बैठाते हैं। मतलब दो इम्प्लांट या चार इम्प्लांट के सपोर्ट में डेंचर बैठाया जा सकता है। ये डेंचर वैसे ही होता है, निकालने रखने वाला होता है, लेकिन ये आपको पहले वाले डेंचर से ज़्यादा सपोर्ट देता है क्योंकि ये इम्प्लांट के सपोर्ट में बैठा हुआ है। तो ये आपको खाने में ज़्यादा हेल्प करेगा, दिखने में तो नॉर्मल लुक को आपके बढ़ाई देगा, अच्छा दिखेगा, ठीक है। तो सब चीज़ अच्छी रहेगी इसमें पहले वाले से, क्योंकि इसमें इम्प्लांट के सपोर्ट में ही डेंचर बैठाया गया है, ठीक है। इसका डिसएडवांटेज भी हम जान लेते हैं। तो डिसएडवांटेज में यही है कि ये पूरा तालु को आपके कवर करता है ऊपर का डेंचर, तो तालु को कवर कर रहा है तो गैगिंग का प्रॉब्लम आपको हो सकता है, स्वाद में प्रॉब्लम हो सकता है, आपके टेस्ट को इफेक्ट कर सकता है, आपके स्पीच को भी इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। और ये एक्रेलिक का बना हुआ है तो हो सकता है आपको अननेचुरल और अनकंफर्टेबल फीलिंग आए, बट ये स्टार्टिंग में आती है, अगर आप इसकी हैबिट डाल लेते हैं तो बाद में आप अडेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये रहे इसके डिसएडवांटेजेस। और एक और डिसएडवांटेज ये है कि ये महंगा ट्रीटमेंट है पहले वाले से। इसमें इम्प्लांट्स डले हैं, इम्प्लांट्स यूज़ हो रहे हैं, तो इम्प्लांट महंगे आते हैं और जितने इम्प्लांट आपके में लगेंगे उस हिसाब से इसकी कॉस्टिंग बढ़ जाती है, तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइज आगे बढ़ते हैं और तीसरा ऑप्शन जानते हैं जो पुराने दोनों ऑप्शन से ज़्यादा बेहतर है, तो उसका नाम है All on 4। ये All on 4 में क्या होता है, हम चार इम्प्लांट के सपोर्ट से डेंचर बनाते हैं और ये डेंचर को फिक्स किया जाता है। चार इम्प्लांट नीचे की तरफ डलते हैं और चार इम्प्लांट ऊपर की तरफ डलते हैं और उन चारों इम्प्लांट में डेंचर को फिक्स कर दिया जाता है। इसमें बेनिफिट ये है पेशेंट का कि ये डेंचर को उसको निकालना नहीं पड़ता, ये एक तरफ फिक्स रहता है। जैसे पहले वाले में आपको निकाल के साफ करना पड़ रहा था, इसमें ये डेंचर को फिक्स कर दिया जाता है और आपको नॉर्मल जैसे आप अपने नेचुरल दांतों का हम साफ सफाई करते हैं वैसे ही आपको इस डेंचर को भी साफ सफाई करनी रहती है, ठीक है। दूसरा बेनिफिट ये है कि आपको थोड़ा ज़्यादा नेचुरल फीलिंग होती है, थोड़ा कॉन्फिडेंट फील होता है, खाने पीने में ज़्यादा मज़ा आता है, ज़्यादा अच्छा लगता है, बोलने में ज़्यादा नेचुरल फीलिंग होती है, ठीक है। तो इस तरह के इसके एडवांटेजेस रहते हैं। अब इसका डिसएडवांटेज भी आपको जानना जरूरी है। तो इसका डिसएडवांटेज ये है कि ये दोनों पहले वाले डेंचर से ये महंगा ट्रीटमेंट है, ठीक है।
दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि इसमें आपको साल में एक बार डेंटिस्ट के पास जाके प्रॉपर पूरी क्लीनिंग करानी पड़ती है, जिसमें डेंचर को निकाल के डॉक्टर पूरा साफ सफाई करता है और वापस से फिटिंग करता है, ठीक है। सो गाइज हम आगे बढ़ते हैं और लास्ट ऑप्शन जान लेते हैं जिसका नाम है थ्री ऑन सिक्स। तो इसमें होता क्या है ये आप जान लीजिए। इसमें छः इम्प्लांट के सपोर्ट से पूरे बारह दांत बैठाए जाते हैं। अब बारह दांत कैसे बैठाए जाते हैं मैं आपको बता देता हूँ। इसमें छः इम्प्लांट डाले जाते हैं, तो छः इम्प्लांट में दो इम्प्लांट इस साइड डाल दिए, दो इम्प्लांट सामने की तरफ डाल दिए, दो इम्प्लांट इस तरफ डाल दीजिए, मतलब दो इम्प्लांट आपके लेफ्ट और राइट साइड में डाल दिए और दो इम्प्लांट आगे डाल दिए। और ये दो इम्प्लांट के सपोर्ट में चार चार दांत का सब ब्रिज बनाया जाता है, चार दांत इधर, चार दांत इधर, चार दांत इधर, तो टोटल बारह दांतों का सेट बनाया जाता है। सेम चीज़ नीचे भी यही काम किया जाता है, लेकिन ये जो ट्रीटमेंट ऑप्शन है इसमें एडवांटेज ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लुक देता है, क्योंकि इसमें डेंचर आप नहीं पहन रहे, इसमें जो दांत लगाए जा रहे हैं ये टोटल नेचुरल लुक आपको देते हैं, तो फीलिंग एकदम नेचुरल आती है और कॉन्फिडेंट फील होता है। खाने पीने में ये अच्छा खासा सपोर्ट करता है, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेजेस हो गया। गाइज अब इसका डिसएडवांटेज भी जान लीजिए। सबसे पहला डिसएडवांटेज यही है कि ये एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट है, ठीक है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि ज़रूरी नहीं कि छः इम्प्लांट में हो जाए, अगर किसी की हड्डी कमज़ोर है तो इम्प्लांट ज़्यादा भी डालने पड़ सकते हैं, वो सिचुएशन के हिसाब से होता है। ये मैंने आपको एक नॉर्मल तरीके से बताया कि छः इम्प्लांट के सपोर्ट में हम बारह दांत डाल देते हैं, बट उसमें टर्म्स एंड कंडीशन है कि हड्डी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। हड्डी आपकी अच्छी है तभी आपको छः इम्प्लांट के सपोर्ट में बारह डाला जाएगा, अगर हड्डी आपकी कमज़ोर है तो इम्प्लांट ज़्यादा भी डालने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये ही था डिसएडवांटेज। लेकिन इसका बहुत अच्छा एडवांटेज ये है कि ये ट्रीटमेंट आपको बहुत अच्छी सर्विस देता है, लॉन्ग सर्विस देता है और एकदम नेचुरल फीलिंग देता है, ठीक है। और इसका मैं आपको एवरेज में कॉस्टिंग भी बता देता हूँ ये ट्रीटमेंट की। इसकी जो कॉस्टिंग होती है ये आपको पड़ती है करीबन दो लाख से तीन लाख रुपए, तो ये एक कॉस्टिंग पड़ती है। तो अगर किसी को डेंचर बैठाना है और चाहता है कॉन्फिडेंटली नेचुरल दांतों की तरह सर्विस पाना चाहता है तो वो ये ट्रीटमेंट ये ट्रीटमेंट में जाए, जो बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है आपके लिए। तो गाइज यहाँ पे मैंने आपको चारों ऑप्शंस बता दिए। होप सो मैंने हर चीज़ को कवर किया। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करके इंकरेज जरूर करिएगा, वीडियो को शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो भी आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।